गुड मॉर्निंग एवरीवन, मेरा नाम है Saddam Kassim, मैं एक WordPress developer हूं और आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत बहुत स्पेशल होने वाली है। मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो ये मुझसे हमेशा पूछते हैं कि सर कोई सस्ता डोमेन और सस्ती Web Hosting बताइए कि कहाँ से हम ले सकते हैं। ऑब्वियस सी बात है, जब आप नई नई वेबसाइट डेवलपमेंट सीखोगे तो उस केस में, अ, तीन से चार हज़ार की Web Hosting परचेज करना I think that is really not a very good deal. So इस पूरे एंटायर वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कहाँ से सस्ता डोमेन नेम ले सकते हो और Web Hosting तो इतनी सस्ती है, सिर्फ 75 या 80 रुपीज़ पर ईयर, और एक होस्टिंग पे आप दो वेबसाइट्स भी होस्ट कर सकते हो। और मैं यहाँ मंथ की बात नहीं कर रहा हूँ, एक साल के लिए आपको होस्टिंग इतने में मिल जाएगी। सो वीडियो के साथ अंत तक जुड़े रहिए और अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हो, जैसे सारे यूट्यूबर्स रिक्वेस्ट करते हैं, मैं भी आपसे रिक्वेस्ट करूंगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक अभी मत करना, पहले पूरे वीडियो को देख लो, एंड में अगर ये वीडियो पसंद आएगा then only you can like, और कमेंट में एक बार हाई लिख करके जरूर भेजना। Alright, so without wasting much time चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमें सबसे कम प्राइस का डोमेन नेम कहाँ से मिलेगा। वैसे तो बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जैसे कि गोडैडी है, बिगरॉक है, होस्टगेटर है, ब्लू होस्ट है, सारी कंपनीज ऑलमोस्ट, uh, सेम प्राइस पे डोमेन नेम सेल करती हैं। बट मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप सिंपली जाओ होस्टिंजर डॉट कॉम पर। होस्टिंजर पे आपको सबसे कम प्राइस का डोमेन नेम मिलेगा। आप चाहो तो कंपेयर कर लेना, मैं भी कुछ सेकंड्स में आपको कंपेयर करके भी दिखाऊंगा। सो फॉर एग्जांपल एक डोमेन नेम हम सर्च करते हैं यहाँ पे ice cream apps ninety nine dot com, ठीक है, .com डोमेन है ये। सर्च करके देखते हैं कि .com डोमेन यहाँ पे कितने का मिलेगा। सो आप यहाँ पर देख सकते हो सिर्फ eight dollar and ninety nine cents, यानी कि अराउंड नौ डॉलर पर ईयर का ये डोमेन नेम आपको मिल जाता है। अगर हम इसको इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करके देखते हैं, eight point nine nine multiply dollar अभी I think seventy four rupees का चल रहा है, तो छः सौ पैंसठ रुपये का आपको ये डोमेन नेम यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगर हम गोडैडी पे चलते हैं, सबसे गंदी कंपनी है गोडैडी, ठीक है, आप कभी भी डोमेन यहाँ से परचेज मत करो। तो सेम डोमेन हम यहाँ पे फिर सर्च करेंगे, ice cream app, I think apps था राइट, या ऐप है सिर्फ, ice cream app ninety nine dot com. तो इस डोमेन को यहाँ पे सर्च करके देखते हैं कितना प्राइस ले रहा है ये। ओके, सो आप यहाँ पर देखो सेम डोमेन ग्यारह डॉलर और नाइन्टी नाइन सेंट्स, यानी कि बारह डॉलर का हो गया डोमेन। अगर आप इसको इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करके देख लो एक बार, eleven point nine nine multiply seventy four, तो ये आठ सौ सतासी रुपये का हो गया। तो गोडैडी से तो फिलहाल कभी मत लो, ठीक है। डोमेन नेम हमेशा आप ले लो होस्टिंजर से, मार्केट में सबसे कम प्राइस इसकी वेबसाइट का ही चलता है। आपको डोमेन नेम परचेज करने के लिए सिंपली जाना होता है ऐड टू कार्ट के ऊपर, और यहाँ पे ये होस्टिंग पैकेज वगैरह भी आपको रेकमेंड करेगा। होस्टिंग मत लेना यहाँ से, ठीक है, सिर्फ डोमेन नेम परचेज करो यहाँ से। आप कंटिन्यू टू कार्ट कर लो। ऑल राइट, तो यहाँ पे देखिए फाइनल प्राइस है टैक्स वगैरह मिला करके nine point one seven U S dollars, तो ये अराउंड, अ, सात सौ रुपये के आसपास आपको एक साल का .com डोमेन मिल जाएगा। अगर आप डॉट इन डोमेन ट्राई करोगे तो वो और भी सस्ता होगा, डॉट को डॉट इन और भी कम प्राइस में मिल जाते हैं। इसके बाद हम होस्टिंग की बात करते हैं। देखिए होस्टिंग के लिए एक वेबसाइट है योर site dot com. इस वेबसाइट से आपको hosting सिर्फ 0.99 US dollars per year पे मिल जाएगी, यानी कि अराउंड 75 रुपीज़ पर ईयर पे। अगर आप अभी यहाँ पे देखोगे प्रोडक्ट्स में जा करके WordPress hosting व्यू पैकेज पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए प्राइस कितना आ रहा है, two dollars and seventy five cents per month, जहाँ पे आप दो यूनिक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो। अब आपको directly your site dot com के ऊपर नहीं जाना है, आप एक काम करो, मेरा लिंक है यहाँ पे websoft global dot com then forward slash your site. जब आप इस लिंक के ज़रिए your site website पे जाओगे तो आपको hosting सिर्फ 0.99 डॉलर पर ईयर की पड़ेगी, यानी कि अराउंड 75 रुपीज़ पर ईयर। एक साल की बात हो रही है, मंथ की बात यहाँ पे नहीं हो रही है। और इसमें आप दो वेबसाइट होस्ट कर सकते हो, दस जी बी का SSD storage मिलता है, cPanel भी आपको इसमें मिलेगा, 5 databases आप क्रिएट कर सकते हो। तो आप सिंपली गेट प्लान पे क्लिक करो यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद ये ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पर आपसे ही पूछेगा भाई नया डोमेन परचेज करना है, ट्रांसफ़र करना है, एग्जिस्टिंग डोमेन है आपके पास, तो डोमेन आपने ऑलरेडी होस्टिंजर से परचेज किया होगा। आप सिंपली एग्जिस्टिंग डोमेन के ऊपर क्लिक करो और यहाँ पर जो आपने ऑलरेडी डोमेन परचेज कर रखा है उस डोमेन का नेम आप यहाँ पे डाल दो। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एंटर करूँगा, एक डोमेन नेम है मेरे पास डिजिटल वॉल डॉट ऑनलाइन, ये ऑनलाइन इसका एक्सटेंशन है, तो डिजिटल वॉल और यहाँ पे ऑनलाइन डाल देते हैं, ठीक है। इसके बाद यूज़ करेंगे तो ये चेक कर लेगा भाई डोमेन नेम मेरे पास वाकई है या नहीं। सो इस डोमेन नेम के साथ में ये hosting पैकेज लिंक हो जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखो ये आ गया डिजिटल वॉल डॉट ऑनलाइन। अभी यहाँ पे प्राइस दिखा रहा है thirty two dollar ninety nine cents. इस पर कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होना, ठीक है। ये सिर्फ कार्ड की वैल्यू है। यहाँ पर आप देखो टोटल ड्यू कितना आ रहा है, 0.98 यूएस डॉलर्स, यानी कि अराउंड वो इस पचहत्तर रुपये के आसपास आपको चार्ज करेगा एक साल की hosting का। ये वन ईयर की hosting है। सो इससे कम प्राइस में आपको कहीं भी hosting नहीं मिलने वाली है और ये one dollar hosting offer already apply हो चुका है। तो आप सिंपली यहाँ पे अपने डिटेल वगैरह फिलअप कर दो। इंडियन कस्टमर्स को भी ये सपोर्ट करता है, तो आप यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट करके अपना phone number, mobile number enter कर सकते हो और चेकआउट कर देना सिंपली, तो ये hosting आपको मिल जाएगी। अब जैसे ही आपका ऑर्डर कंप्लीट होता है, इसके बाद नेक्स्ट स्टेप ये है कि डोमेन नेम हमने होस्टिंजर से परचेज़ किया है और web hosting हमने योर साइट से परचेज़ की है, तो डोमेन से hosting को लिंक कैसे करवाएंगे। देखिए लिंकिंग के लिए क्या करना होता है, हमें अपने डोमेन नेम का डीएनएस यानी डोमेन नेम सर्वर अपडेट करना होता है। उसकी प्रोसेस बहुत सिंपल है। जैसे ही आप यहाँ से hosting परचेज करोगे आपको एक वेलकम ईमेल आएगा कुछ इस टाइप का। तो ये देखिए योर साइट से मुझे एक वेलकम ईमेल आया हुआ था। तो इस ईमेल में बहुत सारी डिटेल दी होती है, आपके पैकेज की भी डिटेल दी होगी, आपने कितना अमाउंट पे किया है, नेक्स्ट बिलिंग डिटेल क्या है आपकी, नेक्स्ट ड्यू डेट क्या है, कितना रिकरिंग अमाउंट होने वाला है। और मैं आपको स्क्रॉल करके नीचे भी दिखा देता हूँ। सो इस टाइप से देखिए ये होता है नेम सर्वर। नेम सर्वर दिया हुआ है फर्स्ट एंड सेकंड। तो आपको कुछ नहीं करना होता है, सिंपली इस नेम सर्वर को यहाँ से पहले तो कॉपी कर लो। तो ये हमने यहाँ से इसको कॉपी कर लिया, ठीक है। इसके बाद हम चलेंगे अपने होस्टिंजर, जहाँ से हमने डोमेन नेम परचेज़ किया हुआ है। तो मैं अपने होस्टिंजर अकाउंट में लॉगिन करूँगा।
ओके ना फॉर एग्जांपल मान लेते हैं ये एक डोमेन नेम है G P L discount dot com. अब इस डोमेन को मुझे अपने होस्टिंग अकाउंट से लिंक करना है, तो आप सिंपली मैनेज बटन पे क्लिक करो just next to it. Okay, आपको यहाँ पे देखिए ऑप्शन मिलेगा एक D N S name servers, left hand side पे इस मेन्यू पे आपको क्लिक करना होता है और यहाँ पर आएगा ऑप्शन चेंज नेम सर्वर, तो आप इस पर पहले क्लिक करो। इसके बाद बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे सिलेक्टेड होगा use Hostinger name servers recommended, आप इसको हटा करके सेकंड वाला ले लो चेंज नेम सर्वर्स। अब यहाँ पे फर्स्ट वाले में आप पहले इसको डिलीट करो और जो हमने ऑलरेडी कॉपी कर रखा था उसको आप यहाँ पे पेस्ट कर दो। तो ये वाला हमने कॉपी किया था, ये यूआरएल वगैरह आ चुका है, इसको आप हटा दो यहाँ से, एच टी टी पी एस वगैरह कुछ नहीं आना चाहिए, ठीक है। इसी तरह से दूसरा हमारे पास नेम सर्वर क्या था, ये है नेम सर्वर, एन एस टू बस लगा है, बाकी सारी चीज़ें सेम है। तो हम वापस अपनी वेबसाइट पे चलते हैं और यहाँ पर भी क्या करेंगे, इसको पहले तो रिमूव करके एच टी टी पी को हटा देते हैं, एन एस वन की जगह कर देंगे एन एस टू और बाकी सब कुछ सेम है। इसके बाद आप इसे सेव कर दो। सिर्फ इतना ही करना होता है, फिर आपको 24 आवर्स वेट करना होगा। तो ये डोमेन नेम आपकी web hosting से यानी योर साइट से प्रोपोगेट हो जाएगा और इसके बाद आप इसमें लॉगिन करके WordPress को इंस्टॉल कर लो और अपनी वेबसाइट बिल्डिंग स्टार्ट कर सकते हो। सो आई होप आपके लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। Please do not forget to subscribe my channel. इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और या कोई भी कमेंट या क्वेरी है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर सकते हो, मैं आपको श्योरली रिस्पॉन्ड करूँगा। Alright, thank you so much and have a wonderful day.